हाय, मैं हूं अभ्युदय और आप सीखने वाले हैं Music Production. ये वही कोर्स है जिसके बारे में आपने बार-बार से पूछा है, आपने बार-बार मुझे ईमेल किया है, मैसेज किया है कि एक कोर्स कब आने वाला है जहाँ पे हम Music Production की बेसिक सीख पाएंगे। सो देयर वी आर। तो जिनसे मैं पहली बार मिल रहा हूँ, नमस्कार, मेरा नाम है अभ्युदय एंड मैं एक म्यूजिशियन हूँ। मैं कंपोजिशन करता हूँ, प्रोडक्शन करता हूँ और धीरे-धीरे कभी-कभार पियानो बजा लेता हूँ। I have my home music setup behind me and इस पर्टिकुलर सेटअप के ऊपर ही बैठकर मैं ये कोर्स आपके लिए तैयार करने वाला हूँ। यानी कि ये जो पूरा कोर्स है इसको अटेंड करने के लिए आपके पास एक फैंसी स्टूडियो सेटअप की ज़रूरत नहीं है। आप बहुत आसानी से जो है आपके सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप और थोड़े बहुत इक्विपमेंट यूज़ करके, जो मैं आगे बोलने वाला हूँ आपको, इस्तेमाल करके आप इस कोर्स को कंटिन्यू कर सकते हैं एंड आप इस चीज़ को सीख सकते हैं, which is a fabulous thing. But equipment and बाकी सारी चीज़ों के बारे में बात करने से पहले I think it is important कि वी स्पीक अबाउट कि ये कोर्स किसके लिए डिज़ाइंड है। लेट्स स्पीक अबाउट दिस, क्योंकि आपकी हार्ड अर्न्ड मनी है, आपके पैसे गलत जगह नहीं लगने चाहिए। So this course is for people जिनको Music Making में इंटरेस्ट है। Music Making मतलब मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ कि आपको गिटार बजाना सीखना है, then this is not the course, you will find other courses for guitar playing. अगर आपको पियानो बजाना सीखना है, आपको मेरा एक दूसरा कोर्स मिल जाएगा जहाँ पे मैंने पियानो बजाना सिखाया है। बट ये कोर्स म्यूज़िक तैयार करने के ऊपर है, जिसका मतलब ये होता है कि आप अपने कंप्यूटर के साथ बैठ करके, एक पीसी या मैक वॉट एवर इट इज़, आप बैठ के आप म्यूज़िक तैयार करें स्क्रैच से, जिसके अंदर म्यूज़िक कंपोजिशन आता है, जिसके अंदर इंस्ट्रूमेंटेशन आता है। इंस्ट्रूमेंटेशन, कंपोजिशन, इन सारी जो टर्मिनोलॉजीज होती हैं इनका मतलब क्या है, लेट्स से Mixing, Mastering, ये सारी चीज़ें, इनका मतलब क्या है, उसके बारे में हम बात करेंगे सेक्शन नंबर 3 पर जाके। बट अभी के लिए समझ लेते हैं कि, अ, Music Making का जो हर एक जो अलग-अलग एंगल होता है वो सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं इस पर्टिकुलर कोर्स में। This is not a specific instrument playing, बिल्कुल नहीं है। तो अगर आपको म्यूज़िक बनाने में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो मैं आपको ज़रूर कहूँगा कि इस कोर्स को आप कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि इसमें जो वीडियोस आने वाली हैं वो आपके इंटरेस्ट को और ज़्यादा जो है उसको एक कंप्लीट शेप देने में आपको हेल्प करेगी। और बाई चांस अगर आपको लगता है कि नहीं, मैं Music Making उतना नहीं करना चाहता हूँ, मैं पियानो बजाना चाहता हूँ, then you should watch piano essentials complete beginner course, जो कि बहुत ही बेसिक तरीके से बिगिनर्स के लिए पियानो बजाने में उनको लाने के लिए तैयार किया हुआ है। वो कोर्स भी बहुत अच्छा है, आप उसको डेफिनेटली जाकर देख सकते हैं। और एक सवाल जो मुझे बार-बार मिलता है कि एक कोर्स जो मैं तैयार कर रहा हूँ वो मैं किस एज ग्रुप के लिए बना रहा हूँ, क्या मैं वो बच्चों के लिए तैयार कर रहा हूँ, बड़ों के लिए तैयार कर रहा हूँ, किसके लिए तैयार कर रहा हूँ? Well still the answer is the same, जिसके पास म्यूजिक बनाने का इंटरेस्ट है उसके लिए कोर्स है। देखिए, Music Making is not like a physical sports, जैसे कि फुटबॉल या क्रिकेट खेलना। एक इंसान की अगर एज लेट से फॉर एग्जाम्पल 50 अबव हो जाता है तो it is very difficult to start playing football और cricket, but it is never difficult for you to start playing with music, क्योंकि उसके लिए आपको फिजिकल फिटनेस की ज़रूरत नहीं होती है। आपको सिर्फ और सिर्फ जो है आराम से बैठकर कंप्यूटर के सामने माउस और कीबोर्ड लेकर के काम करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं जिनको म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, या फिर आप कहीं जॉब करते हैं आपको म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, आप मेल हैं फीमेल हैं, doesn't really matter, if you are interested in this particular thing, आप रिटायर्ड हो, it's, it's very good. If you are a retired person, a lot of people email me कि रिटायरमेंट हो गई अब क्या करें, म्यूजिक बनाए क्या? बिल्कुल बनाइए। तो this course is for anybody who is interested, okay, that is the bottom line of this course. I'll meet you in the next video जहां पे हम बात करेंगे कि Music Production वर्कफ्लो कैसा होता है। Thank you so much for watching this. Stay tuned.